आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे पूछा है कि द स्ट्रॉन्गेस्ट बेस इज, इनमें से हमें बताना है कि हमारा स्ट्रॉन्गेस्ट बेस कौन सा है। देखो अगर मैं बात करूँ किसकी यहाँ पे स्ट्रॉन्गेस्ट बेस की, तो आप कैसे देखोगे? आप किसी चीज़ को बेस कब बोलते हो? जब वो आपका क्या करता है, इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करता है। जब वो इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करता है तो मतलब वो हमारा basic है। तो बेसिकली हमें यहाँ पे यही देखना है कि इलेक्ट्रॉन डोनेशन किसमें होगा, जिसमें आपका इलेक्ट्रॉन डोनेशन सबसे ज़्यादा होगा, ईजिली इलेक्ट्रॉन्स मतलब आपके निकल जाएंगे, यानी कि इंक्रीज मैक्स होगा, वो आपका क्या होगा, सबसे ज़्यादा basic होगा। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो देखो आपको ऑप्शन वन में क्या दिया हुआ है, सीरियम है ये आपका, यहाँ पे OH का होल थ्राइस है। सेकंड की बात करूँ तो यहाँ पे आपको ये ल्यूटेटियम दिया हुआ है, इसका आपका OH का होल थ्राइस है। एंड अगर थर्ड में मैं देखूँ तो यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, YB, एंड यहाँ पे हमें क्या गिवन है, OH का होल थ्राइस। एंड फोर्थ में अगर मैं देखूँ तो ये आपका यहाँ पे क्या होगा, प्रोमेथियम, ठीक है, PM, प्रोमेथियम होता है ये, और ये हमारा OH का होल थ्राइस। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो इन सभी के ऊपर क्या है, प्लस थ्री का चार्ज है, क्योंकि एक OH पे माइनस, तो यानी कि इन सभी में जो आपके ये एलिमेंट्स हैं, मतलब ये आपको जो मेटल्स गिवन है, ये हमारे कौन से हैं वैसे, लेंथेनॉइड्स हैं, ठीक है। ये हमारे कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट है इन सभी की, यहाँ पे प्लस थ्री है। तो हमें यही देखना है कि इनमें से किस में इलेक्ट्रॉन डोनेशन हमारा इजी है। तो अगर मैं यहाँ पे इनकी कॉन्फ़िगरेशन की बात करूँ तो सबसे पहले आपका सीरियम है। अगर मैं इसकी कॉन्फ़िगरेशन लिखूँ तो आपकी क्या होती है, देखो ये हमारी होती है जेनॉन, यहाँ पे हम क्या लिखते हैं जेनॉन, एंड then हमारा आएगा यहाँ four F one, five D one and six S two. अब अगर मैं यहाँ पे क्या लिखूँ प्लस थ्री, तो यानी तीन इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे, तो ये आपका क्या हो जाएगा जेनॉन फोर एफ वन, क्योंकि यहाँ से आपके ये तीन इलेक्ट्रॉन चले गए। अब अगला आपका यहाँ पे क्या है, देखिए सीरियम के बाद हमारा क्या है यहाँ पे एल यू, यानी कि इसको क्या बोलते हैं ल्यूटेटियम। इसकी अगर मैं कॉन्फ़िगरेशन की बात करूँ तो वो मेरा xenon four F fourteen five D one and six S two है। तो यहाँ पे अगर मैं इसकी प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट लिखूँ तो वो मेरी क्या हो जाएगी जेनॉन फोर एफ फोर्टीन, इस तरीके से। एंड then अगला आपका क्या है यहाँ पे, यहाँ पे जो अगला अगला लिखना है हमें एलिमेंट्स, वो आपका वाई बी है, इसको हम क्या बोलते हैं इट्रीबियम। तो इसकी अगर मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन लिखूँ तो वो मेरा क्या होता है xenon four F fourteen six S two. तो अब यहाँ से जब आपके तीन इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा configuration xenon and four F यहाँ पे क्या हो जाएगा? थर्टीन। अब लास्ट में आपको क्या गिवन है? पी एम। पी एम को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं? प्रोमेथियम। तो ये हमारा, अगर मैं इसकी कॉन्फ़िगरेशन की बात करूँ तो वो मेरा क्या है? Xenon four F five and six S two. तो अगर मैं इसकी प्लस थ्री की ऑक्सीडेशन स्टेट लिखूंगी यहाँ पे प्लस थ्री, तो वो मेरी क्या हो जाएगी? Xenon and four F four. ठीक है, अब आपका ये हो गया। अब इनकी हमने क्या लिख ली? ऑक्सीडेशन स्टेट लिख ली। अब आपको बताना है कि इलेक्ट्रॉन का डोनेशन कहाँ पे सबसे इजी है। तो अगर इन सभी में आप एक चीज़ देखो तो ये जो आपका दिया हुआ है एल यू, ठीक है, ल्यूटीटियम, इसमें आपका क्या है? ये कम्प्लीटली फिल्ड है। फोर एफ जो ऑर्बिटल है ये क्या है आपका? कम्प्लीटली फिल्ड है। अब जब ये मेरा कम्प्लीटली फिल्ड है तो क्या यहाँ से इलेक्ट्रॉन को निकालना ईजी होगा? ये इलेक्ट्रॉन लूज करेगा? नहीं करेगा। तो यानी कि ये तो मेरा basic होगा ही नहीं, ये तो मेरा basic नहीं होगा। ठीक है, अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ किसकी, देखिए अब मैं इनकी बात करूँ, जैसे कि अगला आपको जो यूट्रीबियम दिया हुआ है वाई बी, अगर इसको भी अगर आप देखो तो यहाँ पे आपका फोर एफ थर्टीन है, तो यहाँ से भी इलेक्ट्रॉन को लूज करना मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेट करना भी क्या होगा, यहाँ से भी आपका इजी नहीं होगा। सिमिलरली यहाँ पे फोर एफ फोर्टी फोर है एंड यहाँ पे फोर एफ वन है, तो आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो सबसे ईजिली इसी में जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपका क्या है, एक ही है, यहाँ पे एक ही इलेक्ट्रॉन है फोर एफ में, तो इलेक्ट्रॉन क्या होगा, इजीली लूज हो जाएगा। जब ये इजीली लूज हो जाएगा तो ये मेरा क्या हो जाएगा, मोस्ट basic, ये हमारा क्या हो जाएगा, मोस्ट basic. लेकिन इसमें भी आपका फोर एफ फोर्टीन में फोर एफ फोर है, तो इसके कंपैरिजन में तो ये कम ही, मतलब कम ही इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। तो हमारा जो सबसे ज़्यादा basic हो गया वो कौन सा हो गया आपका, सीरियम ओ एच का होल थ्राइस, क्योंकि यहाँ पे आपका फोर एफ वन है आउटर मोस्ट, तो वहाँ से आपका इलेक्ट्रॉन को निकालना, इलेक्ट्रॉन का डोनेशन क्या है आपका इजी है बाकियों के कंपैरिजन में। ठीक है, तो ये हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। Okay guys, thank you.
Class 6 to 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।